दोस्तो हाज़ना एक होर वीडियो रिपोर्ट लेके चैनल रितेश लखी आन प्लाग दी सीरीज चारी है जिस तहद के 1984 दे सिख कतलेयाम होते कई रिपोर्ट लेके मैं थोड़े सामने हाज़र होया हाँ आज उसी लड़ी दे वीच एक होर रिपोर्ट लेके आ रहे हैं जिस वीच मैं गाल करांगा दिल्ली दे अलग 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 इलाके दे वीच किस तरीके नल कतलेयाम जड़ासी होया कोशिश रहेगी इस रिपोर्ट दे विच आपा मैप कर सकी है दिली दे अलग अलग जोन ते उना इलाकियां ते फोकस कर पाई है जो कि सब तो ज़ादा इस कतलेयाम तो परभावित रहे दिली नूँ मुख तोरते कई खंडा दे विच बंड़ा जा सकता है लेकिन तिन इलाके जैपा दिली दी पो गॉलिक स्थी नूँ समझीए तिन ऐसे इलाके सन जित्थे की इना दंगया या कतलेयाम दा असर सकतो जादा वेखन विच बिलिया दिली दा यमना पार दा इलाका जिसनों ट्रांस यमना एरिया दस्या जानदा है इस दिली इसनों मनना जानदा है दिली इस दे विच सब तो जादा कतलो गारत होई तकरीबन एक तो लेके सवा या डेड़ हजार दे विच लोग कले दिली इस दे विच यमना पार दे इस इ इस तो लावा दिल्ली दा दखनी लाका दे दिल्ली दा पश्चमी लाका यानि की साउथ डेली जिते की दिल्ली कैंट पैंदा है इस ते बावजूद भी दिल्ली दे कैंट विच जम के जड़ा कतलयाम सी इदंगे जी उननों पढ़काया गया ते कॉंगरस दे आगू उसनों लीड कारते होई भी नजर आए इन फैक दिल्ली साउथ ते दिल्ली कैंट दा इलाका अजेहा इलाका है जिस विचों जेड़ी भी वारदाता होई एं उस विच वड़े लीडरानों सजामा मिलन दे पक्ख़ों इस इलाके दे विच होई आँ वारदाता दे विच कई पुक्ता सबूत ते गवा बाद पोश्यानों सदामा दुवान विच अपनी पूमिकावी अदा किती। इस तो इलावा दिल्ली पच्चमी दा इलाका सी जित्थे की एक बहुत ही वड़े स्केल उते दंगा होया, दंगा काथ कतलयाम जादा सी, मंगोल पूरी दा इलाका, नांगलोई दा इलाका, इना इलाका दे विच भी बहुत वड़ी कतलगार जड़ी है वेखनों मिली, लेकिन अक्सर अलागलाग मीडिया रिपोर्ट्स दे विच दिल्ली दे कुछ वड़े कांगरसी आगवाँ दे ना जिकर दे विच लेके आने हैं, जैद नी सो चुरा सी ते कतलयाम दा जिकर हुंदा है, इस केड़ा लीडर किस इलाके दे विच एक्टिव सी, ते उसने किस तरीके दी पूमिका दा के थी, बात दे विच जड़ी अदालता दे विच केस चले, उना दे विच उना नुझे रियायता मिलिया या रहता मिलिया था, उना बेस यादार की सी, ते ज़े अदालता ने कई-क इस साल ते कई कई क्लोजर रिपोर्ट या फिर उना नो रियायत पचान वाली हैं पुलस रिपोर्टां दे उल्ट जाके भी उना नो सजामा दिती हैं तप हरो दे फैक्टर्स की संग तो एसे लड़ीते हैं सब तो पहला केस जड़ा सब तो मत पूरन केस जिसनों डिसकस करना बांदा है ओ है क्योंकि मैं दिल्ली इस दी काल किती सी ट्रांस यमना इलाके दी काल किती सी मैं उसी इलाके दी काल करांगा जित्तों की HKL पगत जो की दिली इस तो मेंबर पार्लेमेंट सन HKL पगत उस वक्जदों की 1984 देविच इंदरगादी दी मौत हुंदी और इस तो बाद एक कतलियाम हुंदा है उस वक्जदे आई एंड भी मिनिस्टर यानि ही Information and Broadcasting Minister सन देश दा एड भी मिनिस्टर इस पदर दे दंग्या देविच या कतलियाम देविच इंवल्ड सी इस सोच के भी अपने आप देविच शर्मान दिये है हैरानी हुंदी है लेकिन ए फैक्ट है कि HKL पगत जिन दा काद काद काफी छोटा सी मोटा गोरा चिक्ता रंग लेकिन अक्खा होते काला चेश्मा एव शक्सी जो कि दिल्ली इस्ट खास करके मैं जिकर किता कल्यानपूरी लाके दा थे उस कल्यानपूरी लाके देविच तर लोग पूरी जड़ा पुलस थाना पहनदा सी उस दी हदा दे हेट जेड़ा भी दंगा पड़कदा है जेड़ा भी कतल्याम होंदा है उस विच एक्टिव पूमिका देविच नजर आदा है ये वक्री गाला भी अदालता कदेवी एच्केल बगत पगतनू इस कतल्याम नी दोशी नी ठहरा पाईया लेकिन जो भी प्रताक दर्शी ये जेड़ी नी अलागला कमीशना ने इस पूरे कतल्याम नी को उख किती रंगनात मिश्रा तो लेके नाना बटी कमीशन तक उना पड़ताला तहत 2005 आउंदे हैं इस साफ होन लगा सी भी एच्केल पगत दे खिलाफ इस तरीके दे सबूत ते गवा उपलब्द ने अथी में अपनी गालबातों थोड़ जा डाइग्रेस होना चामाँगा क्योंकि मैं पूरे दिल्ली दे बीच जेड़ा भी कतल्याम होंदा है उस दे एक मोड़स अपुरेंड़ा ही दी गाल किती सी केरोसीन मिट्टी दा तेल पाके लोगां उनते पौडर पाके इंफ्लमेबल जेड़ा पौडर होंदा है उपाके उनना दे गड़ा दे वीच टैर पाके आग लगाके इस तरीक के नल उननों मारे जान दा एक स्टेंडर्ड जेड़ा तरीका अपनाया जा रहे सी जिस तो प पहुंच रेसन पहला था उनने दी शिकायता नों दर्ज नी कराया जा रहा है सी फ्रेंटे कॉल्स लोकावल नों पुलस थाने विच कॉल किती हैं पुलस मौके थे पहुंची नी मैं पहला रिपोर्टना विच जिकर किता लेकिन जदों ए पूरा था पूरा मामला कटनाव वड़ियां हो गी हैं कई FIRA तकरीबन पांच साड़े 500 FIRA दिल्ली दे विच दर्ज होई हैं तो ना FIRA दे विच एक्यूज दे ना लिखन दे पक्षों दिल्ली पुलिस दी जड़ी पूमिका सी ओ बहुत ही नाकरात्मक सी ओ बहुत ही नेगेटिव सी यानि कि एक्यूज दा ना दिल्ली पुलिस ने दर्जी नी किता एवी समझी चाया एक स्टैंडर्ड जाएक फॉर्मैट पुलिस ने बना लेया सी इस विच की ओ मरन वाले दा ना पता लेंदे सन उस तो इलावा एक पुछ दे सन वी किन नक नुकसान हो गया कदे भी उन्हें ने इस चीज या दहाक्यां तक इना केसां दे विच दोश्या नो सजामा नी हो पाईयां क्योंकि पुलस ने चीडियां मुड़नी आए फईया रिजिस्टर किती हैं सन उना दे विच एक्यूज दे ना ही शामल नहीं सन किते तो इस दियां कई मिसाला मिल दिया ने एच केल पगत दिल्ल इतन ब्लॉक साथ तो ज़्यादा प्रभावत सन एक नवंबर दी स्वेर नो एथे जड़ी दंगाई पॉंच देने जिना वलनो ब्लॉक नंबर चती दे गुर्दवारेच आगल लगाती जान दिया इस आगल लगन तो बाद हिंसा पड़क दिया ते कुछ लोका दे नाल क्या विच पॉंच देने तो लोग पूरी दे अलाका में तो नो एथे दासदमावी ए जड़े गरीब सिख परिवार सन उनना दी जादा वसों एथे सी ओ परिवार जो की सिख लिगर या फिर जुलाहे सन अजे हे ओ लोग जो की समाज दे बहुती हेट ले तब के तो पच् के मकान जड़ें उपलब्द कराए गए सी तो अजे ही ना चार चार पांच पांच लेना सन अलाग लाग वार ना दे विच या जड़े ब्लॉक सन दिना विच वार्ड नंबर ब्लॉक नंबर बती ते चथी देविस साब तो ज्यादा कतलोगारत होई तर लोग पूरी दी पर इड़नों लीड कर रहे सी रामपाल सरोज नादे एक लोकल वार्ड ब्लॉक लेवल दे कांगरस दा प्रदान ते इस दिना ली डॉक्टर अशोक कुमार अथो ने कांस्टर दस्ते जान देने ए लोका दे उत्ते छतर चाया दंगा जदो होर अगे पड़कदा है ता उस वक्त गुर्द्वारे नो जदो आगल अगन दी कटना होंदी है उस तो बाद पुलस नो सुचित किता जान दा है मौके ते एक शूरबीर सिंग त्यागी नादा SHO जो की स्थानक इलाके ता SHO होंदा है वो मौके ते पहुंच देना होर पुलस फोर्स भी होंदी है इस दोरान दंगाई जड़े हैगे ने काफी गिंटी दी वी जगठे हो चुके होंदे ने जो कि एटे सिक होंदे ने त्थानक सिख जो कि ओथे रेंदे हंदे ने वाड नमबर बटी दे च्छती वाले उपने अफने करांदे विच तेहरियां कारंदे ने ओना कूल भी करपाना होंदे है औना कूल हत्यार, रोड्ज या ढंडे वगारा सारा होंदा है जो इस तरीके दा जो बिल्ट अप होंदा है ते इस चीदा अंदाजा दंगाईयां वलोन लगाया जा चुका होंदा है विह उन एथे एक मुकाबला होएगा जिस्तो बाद की पुलस नू अग्गे पाया जानदा है शूर भी सिंग त्यागी वरगे अजेहे अफसर जो की उत सिखानों एड्रेस कर देने है ते केंदेने वी तोनू कब रांदी लोड दी पुलस हुन आ चुकी है इस गुर्दवारे दी है ते इस इलाके दी हफाज़त ले पुलस थोड़े नाल खड़ी रहेगी उस तो बाद इना लोकां तो उन्हादे तलवा उन्हादे रोड हथिय त्या यार जिन्हें वी ओग जो कि स्थानक सिख उठ ले बादी हुंदि है औना तो उन्हादे सारे हर्थयार लेले जादेनें न Bonus बहुत हराणी दी हमलाय पुलिस वलन उन्हाद कर देस ông करता जांता है ते उस तो बाद उठुने ऑ़ जड़े स्थानक वसनीख हुन देन जो की उना लोग का नो जो की एना दंगाईयां दी पीड़ दे सामने एक टारगेट सन उना नो डिस आम करके उत्थों तुर्दे बने इस तो बाद दंगाईयां दी पीड़ वल जिसनो की अगेन मैं पहला जिकर कर चुका है कि राम पाल सरोज आते डॉक्टर शोग कुमार वर गे लोग लीड कारे हूंदे ने उना थे उना वालो हमला किता जान्दा एक इक चुगी ते होते 500-600 लोगा वालो हमला किता जानदा जान्दा थे वह लाका होंदा है जो की एक नमबर या दो नमबर दी इस हिंसा ते इस कतले आम तो बाद विद्वामा दा एक बहुत वड़ा केम्प बनके रह गया है बहुत सी महिलामा नो बाद दे विच ते लोग पुरी चो इवैक्वेट करके इना नो तिलक नगर दे विच बसाया गया इना महिलामा दे नाल भी बहुत जातियां हुई यां, बलतकार बहुत सी महिलामा नाल हुए थे, बहुत सी ऐसी कहाणियां बाहर ही नहीं आ पाईयां क्योंकि जडों अपने पतिए अपने पतामा अपने प्रामा अपनी अखां दे सामने 60 यह महिलामा ने देखा उस्तो बाद इना नाल जो भी कुछ होया उसनु बयान करन थे उस केस नु परसू करन थे हिम्मत ना विच नहीं सी बच्ची उस सारी अंगलना बाता मीडिय दे विच कुछ आतक रिपोर्ट था हो पाईयां लेकिन कदे भी F.I.R. दे विच बतौर क्राइम या बतौर अपराद नहीं जुट पाईयां क्योंकि इना महिलामा वलनों उना उस त्रिक के नल पुलस दे सामने रख्या नहीं गया है थे एचकेल पगत नू इस इलाके दे विच वेख्या गया सी कई अजेहियां महिलामा जो की विद्वामा सन जीनने की ठोके गवाहियां देती हैं बात दे विच ओना वलनों एचकेल पगत ते उस दी पूरी दी पूरी डिस्क्रिप्शन दिती गई लोग एचकेल पगत नू बतौर लोकल एमपी होंदे ना ते पछान देवी सन सो अलागला कमिशनरे सामने इलोका वलो बयान दर्ज किते गए लेकिन साल 2005 आउंदे आउंदा जाद तक नाना बटी क बीशन दी रिपोर्ट नहीं आई उस तो पहला एचकेल पगत दे खिलाफ कोई भी कारवाई नहीं हो पाई एचकेल पगत उस तो बार कई बार चोने भी गए लेकिन 2005 देवीच एचकेल पगत दी मौत जडी सी ओ अल्जाइमर डिजीज करके आने कि अपनी बिमारी करके ओना दे खिलाफ इस तरीक एनल ट्रायल नहीं तूर पगत जिस तरीक कीनल कुछ होर ने तामा दे सो दिली देव deg यमनापार इस इलाके देविच तकरीबट सवा तो लेके ऍटेड़ हजार मौता इस इलाके देविच हो दियाने सब जादा प्रबावित अलाके देविचे अपने आपनों केंदी रही है उसने भी इना लोकां ले इना मजलूमा ली उस बुलंदी देना लावाज नहीं चुकी साल 2004 ते पांज तो बाद जदो नानावटी कमिशन दे रिपोर्ट आजन दी है ते उस तो बाद अकाली दल एक नवी एनरजी दे तहत इस पूरे स्टड़ी करी है 1984 तो लेके 2005 तक इना लोकां दी सार या इना लोकां ली दामदार अवाज जड़ी बननी चाही दी सी ओ पंजाब दे विच्चों भी नहीं उठी सो एता कहानी सी दिली इस दी इस तो बाद मैं दिली साउथ ते सिद्धा ना चामांगा दिली साउथ दिली स साउथ ते साउथ वेस्दा इलाका जित्धे की मेंबर पार्लेमेंट सी सज्जन कुमार हुने बहुत ही मतपूरण इलाका सी क्योंकि सज्जन कुमार नों साल दो हजार अठारा देविच उमर के दी सजा सुनाई गई है ते तकरीबन साठे तेन दहाके देख बहुत ही इलाके देख बहुत वड़े पद्दर दी कटलोगारत जड़ी से होई इस तो इलावा दिली दा साउथ वेस्ट इलाका वी सज्जन कुमार दी ही कॉंसी सी इसनों दिली आउटर कहा जानता है तो सज्जन कुमार बेसिकली मेंबर पार्लेमेंट सी दिली आउटर तो 1984 तक उ वो सब तो एहम मननी जान दिया है क्योंकि सज्जन कुमार वाहद अजेह एक MP है जिस दे अलाग अलाग थामाते जान दे कई सबूत जड़े है एक ते दो नवंबर नू मिल देने मैं दस दमावी HKL पगदे केस मैं जिकर करना पूल गए भी HKL पगद, जगदीश टाइटलर, सज्जन कुमार ये तमाम अजेहे MP सन जिननने बाद देविच अदालता देविच ते पुलस कोल, इन्वेस्टिगेटिव एजंसियां कोल ए प्ली लें दी कोशिश किती भी उस थे दंगे थे कतले आम हो रहा सी, ओ थे ए सारे MPs अवेलेबल या मौजूद नहीं सन, HKL पगद ने, उस दे दो जड़े गार्नमें सी, ओ भी उस दे बाद देविच केसां देविच गवा बने थे, उस ने इही स्थापत कि, तवी मैं उस दिन दिल्ली इस्ट या यमना दे यमना पार इलाके देविच नहीं सी, तो किस तरिके नल इनने अलबाई लेंदी कोशिश किती, यानि कि मैं ओस थांते ना हो के, दूसरी थांते सी, इस वास दे उस दंगे देविच मेरी कोई पुमिका नहीं सी, लेकिन सजजन कुमार इस केस देविच फास जानदा है, दि सज्जन कुमार भी इना इलाके आना दावरा करता है, वी अपनी गड़ी दे विच बाकाइदा कई गड़्डियां लाहके अज चीज नों डॉक्यमेंट किता गया, इस चीज नों गवाहा दे जरीय स्थापत किता गया, उस तो बाद नांगलोई या कुछ शोर जड़े दिली दे इलाके सन, मंगोलपूरी दे इलाके, उस दे विच भी सजन कुमार नूँ उसे गड़ी दे काफले नाल वेख्या गया थे, उस दोरान उएक एंदा हुए नजर आंदा है, जो कि बेसिकली गवाही उस दी सजा, उस सजा जो कि उस नूँ उमरकैदी शकल विच मिली, उस द लीड कर रहे हुंदे ने, उस पीड़नू लीड कर रहे हुंदे ने, जो कि दिल्ली कैंट दे राजनगर इलाके उते हमला बोल दी है, एथे रैन वाले सिखा दे बारे चंगी तना याउना दे परिवारा बारे चंगी तना जानकारी हुंदी है, केर सिंग ते उस दा बेट सी जग्दीश कष्ण केन्टन रह संग अर्मी ज्डिली स्टाँ दिल्ली कईड लाके युच ये लोग आर्मी कॉंट्रेक्टर दे रूपिच काम करदे सी जक्षेर सिंग दा परिवार हाला कि उस दी उमर उस वक्स सारा ढारा साल दी दस्ती जान दी है लेकिन जक्षेर सिंग दास देवी कि इस तरीके नाल पीड़ नू अपने बल बाद्या हो है वे कि ओ पजण दी उत बाद ये दस्ती जान दा है वी दंगाईयां दी जेड़ी पीड़ है ये कहर सिंग अथे गुर्पीत सिंग उते हमला भी कर दिया ते उननू करूंक सीट के बार लजाके गली दे विच मार दें दी है इस सारी गल्ला बाता जगदीश को और भी देख रही हों दी है इस तो जड़ा जगशेर सिंग है उस दे तिन होर जड़े कजन हुंदेने परा हुंदेने ओना नू भी इसी तरीक किनाल मारता जान दा है हमला किता जान दा है थोड़ी ही देर बाद पीड री ग्रूप होके आन दी है ते उस तो बाद उस दे तिन परामानू मारता जान दा है दिल्ली कैंट दे विज जाके मेजर यादव जड़े हुंदे ने, जोकि उस दे जानकार हुंदे ने, क्योंकि खुद हो एक आर्मी दा कॉंट्रैक्टर दे वज़ों काम काम करदा हुंदा है, तो मेजर यादव नो बुलाके लेके आंदा है, मौके ते मेजर यादव आंदे इन वीक टेपकर केश हमी तरीक भी आई तरेकर आतने होत जोका शर्तनारी गाहेapter उत्वार सना जोकि ए तैरीक य सिर वाणास कार गई यह च् Hum secondaire Public पुर्जीत सिंग दे मुर्डर दा केस सी जो की बात दे बिच किसे सीरे नहीं चाड़ पाया। पुलस थी उसनों सज्जन कुमार दा ना एक हमलावर दे रूप इच लिखान दियां कई कोश्यां भी कितनी हैं लेकिन एक गालबात सीरे नहीं चाड़ पाई। पुलस नहीं चाड़ दे बिच लेकिन सज्जन कुमार दे बिच लेकिन सज्जन कुमार दे रिपोर्ट पुलस ने पहुंच नहीं दिया। उस्तो बाद FIR-JDC CBA ने इस केस दे विच दर्ज कर लई। CBA वलनों सज्जन कुमार नों इस केस दे विच अक्यूज नॉमिनेट करके एक FIR दर्ज कर ली गई। लेकिन इस FIR दर्ज करन तो महज वी या पच्ची दिन बाद ही दिल्ली पुलिस ने एक क्लोजर रिपोर्ट अदालत दे विच फाइल करती। तो क्लोजर रिपोर्ट फाइल करती गई है उस भी सज्जन कुमार दे खिलाफ सबूत नों ना काफी दस्या गया। दो हजार आठ दे विच एक होर स्टेटस रिपोर्ट दिल्ली पुलिस ने फाइल किती। इस विच भी तकरीबन और ने ओहोजी गाल किती। लेकिन अदालत ने इस केस नों रोक के रख्या। 2010 दे विच फाइनली जड़ी अदालत सी उस भी इशारा किता गया विच ट्रायल चलाया जाए। ते सज्जन कुमार नों एक एक्यूज ते दोशी मंदें हुए हैं मुल्जम मंदें हुए हैं उस उते कारवाई किती जाए या अदालत दे विच मुकदमे बाजी होवे। लेकि 2003 दे विच दे ट्रायल कोर दा फैसला जड़ो आया उस दे विच सज्जन कुमार नों बरी करता गया इस केश दे विच यो दोशमुक्त करता गया हलांकि होर इस केश दे विच जिनने भी एक्यूस सन बलराम खोकर क्रिशन खोकर गिरदारी लाल ते एक होर पागमल न आए लेकिन सज्जन कुमार फेर भी इस केश दे विच भजदे रहे इस केश दे विच भजदे रहु दिलीदी ट्रायल कोर्ट दे इस फैसले दे खिलाफ CBI दिली हाई कोरड चली कि थे उसने इस केश नों जभी एक्जामन कई थे हाई कोर्शं ने फेर, 2018 दे विच सजजन कुमार नू इस पूरे दे पूरे कतल्याम लई या ये जिनिया पंज हत्यामा हो या जो कि जगदीश कौर दे परिवार दिया पंज हत्यामा उस दे पती केहर सिंग बेटे गुरप्रीत सिंग ते तिन होर उस दे परा इस अब दिया हत्यामा लई सज्जन कुमार नू भी तो अंवार ना को दकता सकता, ना शाया कोट ने स्ञाय। स्ञाय लावा सच्छन कुमार ने khla punya होर केस, जड़ा है, चल रहा है। इस तो लावा एक होर शक्स जिस्दा ना असी उनिसो चुरासी ते सिह कतले हम देविच बहुत ही प्रॉमिनेटली लेनेया ओ है जगदीश टाइटलर जगदीश टाइटलर दिल्ली सदर तो मेंबर पार्लेमेंट सन ते बादे विच जगदीश टाइटलर दे उत्ते वी कई बार मीडिया विच बहुत सुर्ख्या नहीं है जगदीश टाइटलर नो लेके लेकिन उनना दे खिलाफ F.I.R. अला अजता कोई दर्ज नहीं हो पाई केसी भी CBI ने साल 2007-2009 दे विच दो अलाग अलाग रिपोर्टां दे विच जगदीश टाइटलर नो लेके लेकिन चित नहीं पाया जगदीश टाइटलर दा केसी ओवी संजन दी कोशिश कार लाने है दिल्ली उत्तरी दा केसी दिल्ली नॉर्थ दा इलाका अजाद मार्के केस दे विच जड़े सवाल ते उंगला जगदीश टाइटलर दा उते उठ दिया रहिया ने लेकिन FIR दे विच जगदीश टाइटलर दा ना आज तक नहीं आ पाया है CBA तो क्लीन चिटा उननों मिली है लेकिन 2013 तो बाद अदालता ने एचीज महसूस किती विच इस चीज़े बावजू जिवे नानावटी कमिशन ने कहा सी CBA इस मामले नों दुबारा तो कोखे CBA इस मामले दी दुबारा तो जांच करे डिस्पाइट दा फैक्ट्वी CBA दो बार उसनों क्लीन चिट दे चुकी सी 2013 दे विच एक वखरे बदर होते CBA नों इस केस नों टेक अप करन ली कहा गया केस अड़या होया है अजेवी क्योंकि जगदीश टाइटलर अपना लाई डिटेक्टर टेस्ट जड़ा है उसनों करान ली तैयार नहीं है किने CBA वल नों इस चीज़ दी कोशिशां बहुत कितनी है गई है लेकिन शुरौती स्टेज दे कई साल जगदीश टाइटलर ने अपना लाई डिटेक्टर टेस्ट करान तो इनकार लगातार किता जगदीश टाइटलर दे खिलाफ उस तरीक के नल पुखता गवान नहीं सामने आ पाई जगदीश टाइटलर आंदेने इलाके दे विच ते उस वक्त कुछ ऐसे गवास ही जिनावल नो बाद दे विच अदालता दे विच या कमिशना जगगे गवाहियां देती है गई है ते दस्या गया वी ओस वक्त ओना ने जगदीश टाइटलर नो अपने कुछ स्थानक जड़े कांगरस दे वरकर सन उननो एक एंदे होया सुनेया पि तुसी उनने चंगा परफॉर्म नहीं कर पाई जिनना तंगा फसाद या जिनिया मौता होर इलाके विच होईया ने तुसी उस तरीक के नाल अपनी कार गुजारी नहीं दिखा पाई एक तरीक के नाल नंबर कटे ने इस तरीके दी गालबात जो वो कर रहे हैं सन इस गालबात दे अदार उत्ते भी कुछ गवाहिया जगदीश टाइटलर दे खिलाफ आईया ने अलागला कमिशनर दे सामने या फिर सी बिया दे सामने लेकिन कुछ गवा जड़े हैगे निस केस दे ओ अमेरिका जा चुके ने एवी इल्जाम लागदे ने वी जगदीश टाइटलर ने काफी हाथ तक अपने खिलाफ जड़े अलागलाग समयाते जड़े गवा खड़े हों दी कोशिचां करते रहे उन्हानों दबाउन दे विच हर हीला वर्तिया हर संसादन नों वर्त के उन् पर के सामने ही नहीं आन देता लेकिन ले देखे जापा जगदीश टाइटलर को जगदीश टाइटलर देनाल तकरीबन टेनिक साल पहला दोहजार अठारा देविच वेक लंबी चोड़े इंट्रिव्यू किती सी उस दा भी लिंक में फोड़े नल शेयर का रहे हैं ए जग गड़ी दे विच रजीव गांदी देनाल बैठ देने ते रजीव गांदी ओना दे इलाके विच हुंदया होया जान देने ते बाद दे विच एक था थे आके रजीव गांदी जो कि उस वक्त परदाद्बंतरी सन बिना सेक्योरिटी दे अपनी गड़ी दे भी जगदीश दी हद खतम होगी ओ थे रजीव गांदी ने उनानों उतारता थे एस दोरान रजीव गांदी दे नाल उना दी होर जड़ी प्राइम मिनिस्टेरियल एसकॉर्ट सी उस जिन गड़निया होर लाग जान दियाने थे उस तो बाद ओ हो एच्केल पगर्दे इलाके विच चले जाते रहे थे एच्केल पगर्दा इलाका केड़ा होया नौर्थ इसदा ओही इलाका जित्थे की सब तो जादा कतलो गारत होई तो एक गवाही बड़ी इंपोर्टेंट सी इस तो बाद मिलिस्ट्री ओफ होम अफेर्ज ने इस बनाई जान दिया थे तकरीबन 300 केस उस तो दित्ते गए जिना विचो तकरीबन 119 केस उना ने बांध करन दा प्लान किता बाद दे विच इल्जामे भी लागदे रहे भी इना 300 दित्ते होई केसां विचो महस 13 नो ही ASAT एक्जामिन कर पाई सुप्रीम कोट ने बाद दे व महीनिया दे विच आपा साल 2018 दी काल कार रहे हैं कई शुराती महीनिया दे विच जस्तिस टिंगरा नो जड़ा सी कोई आफिस या उना नो स्टाफ ही नहीं सी लॉट किता गया सो सरकार पामे कांगरस दी रही होगे या पामे मजूदा बीजे पी दी लेकिन 1984 दे सिक कतले आ अबाता रहे जंदिया ने सो फिलहाल आज दी रिपोर्ट नो ए थे विराम दांगा क्योंकि वड़े वड़े ना सुन लेही दे ने वड़े वड़े लीडरां थे MPs दी ता जिकर आपा सुन लेही दे नो सचुरासी नो दे दे कतले आनो इना लोका ने कराया सी लेकिन एग जिनकुमार जेल दे बिच हैगेने जगदीश टाइटर जेल तो बार हैगेने थे बहुत से अजे हे होर लोग भी बार हैगेने जिच बिच जिकर कमल ना दा भी आनता है रकाब गर्ज साब गुरदवारा दे संदर बिच उना दी गालबात होई सी लेकिन उना दे खिलाफ उस तरीके ना लाना भटी कमिशन ने भी कुछ गालबात नहीं सी की ती बहराल इस रिपोर्ट नो विराम दना है बहुत बहुत आनवाद तेश लख्यान प्लाग्न दी इस रिपोर्ट नो वेखन लेए साधी कोशी सी बिच दोक्यूमेंट कर दे हुआ है इग अल्दा थो बहुत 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 आनवाद इस रिपोर्ट नो देखन ली तेश चैनल आ जुड़न ली